हलो स्टुएन वल्कम टू एक्विटर अकैडमी धर अदून यह एक ऐसा इंपॉर्टन टॉपिक है जो आपके इंडियन फॉरेस्ट सर्विस या एसी एफ या एफ औरो के एक्जाम में आपके पेपर में आ सकता है या आई इसके प्रिवेंस पे भी आने के चांसेज हैं तो यह एक साइंस का टॉपिक है और खास और पे आपके बॉटनी से लिया हुआ टॉपिक है करेंट डिफरस में एक पॉटर इविस इंपॉर्टन है तो टॉपिक का जो थीम है वो यह है कि जो लगातार आपकी क्या हो रही है ग्लोबल जो आपकी वार्मिंग हो रही है उसका किस पे आपके प्लांट्स पे कैसे पढ़ता है और प्लांट्स उसके अगेंस्ट में किस तरीके से रिस्पॉंस करता है तो नही रिसर्च आपकी आई है तो most probably एक्जाम में आने के चांसे हैं तो अगर हम देखें मैंने तुलासा इसको enlarge किया है there are what microscopic pores होते हैं ठिक leaves के हैं in leaves के तो वो क्या होते हैं आपके stomata होते हैं ये क्लास आपने किस में पढ़ा होगा 10th और 9th में पढ़ना शुरू करते होगा stomata opening and closing तो ये stomata जो होते हैं वो क्या करते हैं health plant breathing ठिक एक fact यह आपको या रटना है by controlling how much water they lose to evaporation ठिक तो यानि कि the process of evaporation has been controlled by what stomata तो इसमें हम लोग क्या देखते हैं कि number of जो आपके stomata हैं वो कितने हैं कई leaves पे आपके जो number of stomata होते हैं ज़्यादा होते हैं तो अकर ज़्यादा होंगे तो उनमें जो breathing का process होगा यानि कि plant breathing का process होगा वो ज़्यादा होगा कई plants में जो stomata के numbers होते हैं वो कम होते हैं तो उनमें जो breathing का process होता है थोड़ा as compared to other plants के मुकाबले कम होता है देने कर आप देखो अगला point जो मैंने highlight किया these stomatal pores enable and control carbon dioxide intake ठीक है तो ये एक और आपका second point हो गया ये आपका first point हो गया ठीक ये second point हो गया कि carbon dioxide intake को भी control upon करता है stomatal pores और ये हमारे human beings के या जितनी भी living organism है पुरी दुनिया में उनके लिए बहुत important है क्योंकि सब के सब जो है as output के तोर पे carbon dioxide को बाहर निकालते हैं जो ज़रूरी है कि carbon dioxide का क्या हो plants intake करें and then बदले में after the process of photosynthesis plants क्या बनाते हैं carbohydrate and आपका oxygen बनाते हैं जो हमारे काम आती है फिर key mechanism में अगर देखें with global temperatures जो लगातार क्या हो रहा है shoot up हो रहा है increase stomatal pores consider a key mechanism that can minimize heat damage to plant ठीक है तो यहाँ से एक आपका question MZQ में बन सकता है कि जो आपका लगाता global warming हो रहा है temperature increment हो रहा है उसने जो plant में damage हो सकता है किसी भी तरीगी का उसको बचाने के लिए plants किस पे dependent होता है आपका तो plants किस पे dependent होता है यह जो लगातार आपका increasing temperature हो रहा है these stomatal pores पे dependent होता है यह आपको वहाँ पर टिक करके आना है जो आपके researchers है University of California के उन्होंने एक pictorial जो है view बताया है कि कैसे आपके increased stomatal breathing होती है transpiration होता है process and response to elevated temperature तो यहाँ से हमको क्या ध्यान रखना है कि जब जब आपका temperature increase हो रहा है तब तब आपका number of stomatal जब नबर of stomatal है on the leaves वो क्या कर रहे है increase भी कर रहे है उनका जो rate of breathing है वो भी क्या हो रहा है increase हो रहा है researchers बहुत दिनों तक जो खास और पी VPD था यहाँ से paragraph शुरू होता है यानि कि vapor pressure difference ठीक है उसको clamp नहीं कर पा रहे थे उसको समझ नहीं पा रहे थे पर यहाँ पर लिखा हुआ है क्या the researchers develop a novel approach for clamping the VPD of leaves to fixed values under increasing temperature ठीक है यानि कि vapor pressure difference और increasing temperature को समझने कि उन्होंने successful जो कोशिश थी वो आप हासिल की है तो वहाँ पर इनको यह पता चला है कि leaves के अंदर या plants के अंदर क्या होते हैं carbon dioxide आपके sensors होते हैं ठीक है carbon dioxide sensors होते हैं वो response करते हैं against the global warming or increasing temperature to cool out the stomach ठीक है बस ये तो ये चीज़ है दूसरा जो नहीं research पता चल रही है कि अगर extreme temperature पहुच जाए बालिगे temperature 45 है 48 तक है 48 बाती plant सर्वाइब पहल लेता है stream को लेकिन जैसे आगवा 50 है 50 से उपर पहुच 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 है यहां पर लिखा है कि photosynthesis in plant is stressed and declined तो extreme heat temperature में आपका photosynthesis process decline होगी और अगर photosynthesis process decline होगी तो सारा जो आपका production of oxygen है and intake of carbon dioxide है from the atmosphere वो भी क्या होगा affected होगा that is very scary for our human beings ठीक है तो यह इस article का एक क्या था जिस्ट था जो मुझे लग रहा है कि आपके exam में किसी ना किसी form में आ सकता है तो अगर आपको यह video पसंद आया है तो इस channel को like कीजिए share कीजिए और अपने दोस्तों को इस channel के बारे में बताइए मैं ऐसे और भी जो videos है जो आपके exam में आपको prelims में आप में इसमें मदद कर सकते हैं ऐसे ही कुछ चीज़ें आप लोग लिए लाता रहूंगा simple जितना हुसा के उसको करके